प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज का दिन दिखाने के लिए, आज की सुबह दिखाने के लिए। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। आज का संदेश अंतिम दिनों के विषय में है। जैसा कि पहला पतरस चार अध्याय और उसके सात पद में लिखा है कि सब बातों का अंत तुरंत होने वाला है। तो ये बात तो बाइबल में हम पढ़ते हैं कि अंत होने वाला है, और हम सब जानते हैं कि इस संसार का अंत निश्चित है, ज़रूरी है, क्योंकि जो चीज़ पैदा हुई है उसका अंत भी ज़रूरी है। तो इस संसार का अंत भी बाइबल के अनुसार होने वाला है। लेकिन इस अंत के चिन्ह क्या है? आज मैं आपको दो महत्वपूर्ण चिन्ह बताने जा रहा हूँ बाइबल से, जो बहुत ही ज़रूरी है और इसे हमें नोटिस करना होगा, हमें देखना होगा अपने चारों तरफ पे, इर्द गिर्द, अपने क्षेत्र में, अपने देश में, हर जगह कि क्या ऐसा हो रहा है। अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब प्रभु यीशु मसीह का शुभ आगमन बहुत निकट है, अंत समय निकट है। तो बने रहिएगा मेरे साथ, इस वचन को सुनिए और सतर्क हो जाइए, सजग हो जाइए, सावधान हो जाइए, क्योंकि अंत निकट है। आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के इस वचन को हम शुरू करेंगे। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह के लिए जो तूने दिखाई है। प्रभु, आज के वचन के लिए मैं विनती करता हूँ प्रभु, इसे शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु जी। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारी चिंता परेशानियों को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के वचन को हम शुरू करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि पहला पतरस चार अध्याय और उसके सात पद में लिखा है कि सब बातों का अंत तुरंत होने वाला है, तुरंत होने वाला है। और इसलिए संयमी होकर प्रार्थना के लिए सचेत रहो। समय यह है कि हमें प्रार्थना में लगे रहना है।
प्रार्थना हमें आत्मिक उन्नति देती है, प्रार्थना हमें सामर्थ्य देती है और प्रार्थना हमें विश्वास में बढ़ाती है। बहुत ज़रूरी है प्रार्थना में लगे रहना, क्योंकि जगत का अंत निकट आ चुका है। तो दो चिन्ह हैं जगत के अंत के, वो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिएगा, नोट कर लीजिएगा, और मैं यहाँ पर लिख भी रहा हूँ हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। ध्यान से सुनिएगा, पढ़ लीजिएगा दोनों चिन्हों को। और यही सबसे बड़े चिन्ह हैं संसार के अंत के, सबसे बड़े चिन्ह यही हैं दो, इनका होना अवश्य है। तो आइए सबसे पहले हम देखेंगे मत्ती की पत्री, मत्ती रचित सुसमाचार और उसका 24 अध्याय। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 24 अध्याय और उसका 14 पद। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, और राज्य का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो, तब अंत आ जाएगा। राज्य का ये सुसमाचार, गॉस्पेल, प्रभु यीशु मसीह का वचन, पवित्र शास्त्र का प्रचार, बाइबल की मनादी लिखा है, और राज्य का यह सुसमाचार सारे जगत में, पूरे जगत में, कोने कोने में, जहाँ तक वचन नहीं पहुँचा वहाँ तक, जब तक वचन नहीं पहुँच जाएगा तब तक अंत नहीं होगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है ये वचन का प्रचार करना। वचन जगह जगह पहुंचेगा। लिखा है मत्ती 24 अध्याय उसके 14 पद में कि राज्य का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा, सारे जगत में प्रचार किया जाएगा। ये पूरे जगत में, कोई भी क्षेत्र, कोई भी कस्बा, कोई भी राष्ट्र, कोई भी जगह, गांव नहीं छूटेगा, कोई भी व्यक्ति, पुरुष, स्त्री, बच्चा नहीं छूटेगा। सबके पास परमेश्वर का वचन पहुंचेगा, तब अंत होगा। अभी तो बहुत से लोग नहीं जानते कि यीशु कौन है। वो सब किसको बताना है? वो हमें बताना है। यीशु मसीह ने कहा ये खेत तो पक गए हैं, मजदूर कम है। अपने पिता से विनती करो कि वो और मजदूरों को भेजे। तो जगत का, जगत के अंत का जो पहला चिन्ह है वो है कि परमेश्वर का वचन कोने-कोने में पहुंचाया जाएगा, पूरे जगत में, पूरे जगत में। जहाँ पर जो देश नास्तिक हैं, जो नहीं मानते प्रभु को, वहाँ पर भी परमेश्वर का वचन जाएगा।
बाइबल बता रही है ये, वहाँ पर भी परमेश्वर का वचन पहुँचाया जाएगा। कैसे पहुँचेगा ये परमेश्वर जानता है। परमेश्वर अपना काम करना जानता है। वो किस प्रकार पहुंचाएगा, उसकी योजनाएँ अगम्य हैं, वो किस प्रकार से अपने कामों को करता है हम नहीं जानते। परमेश्वर परमेश्वर है। Praise the Lord. तो सबसे पहला चिन्ह क्या है? मत्ती रचित सुसमाचार 24 अध्याय और उसका 14 पद लिखा है, और राज्य का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा। क्या प्रचार किया जाएगा? कि जगत का अंत निकट आ गया है, मन फिराओ और परमेश्वर के पास आ जाओ। राज्य का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा। ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ये बहुत महत्वपूर्ण है। दोनों बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं और ये हमसे रिलेटेड हैं, मुझसे, आपसे, हर एक विश्वासी से जुड़ी हुई हैं। हम इस अंत के समय से जुड़े हुए हैं, हम इससे अलग नहीं हैं। हमें बहुत ही सावधानी से चलना पड़ेगा और हमें इन बातों पर गौर करते हुए परमेश्वर के कार्यों को करना पड़ेगा। ये सिर्फ पास्टर का, रेवरेंड का, डीकन का, बिशप का काम नहीं है, ये हर एक विश्वासी का काम है कि वो वचन को जगह-जगह फैलाए, क्योंकि अंत तभी आएगा जब तक वचन नहीं फैल जाएगा। दूसरा जो पॉइंट है वो है प्रेरितों के काम में 2 अध्याय और 17 आयत को पढ़ूंगा मैं। परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और बेटियां भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुरनिये स्वप्न देखेंगे। वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूंगा और वे भविष्यवाणी करेंगे। ये दूसरा बड़ा पॉइंट है, बड़ा चिन्ह है प्रभु यीशु मसीह के आगमन का, इस संसार के अंत का। पहला क्या है कि ये जो वचन है ये सारे जगत में प्रचार किया जाएगा। दूसरा क्या है, परमेश्वर के आत्मा का एक बड़ा काम, परमेश्वर का आत्मा हर एक मनुष्य पर उंडेला जाएगा, हर एक मनुष्य पर, हर एक विश्वासी पर। यहाँ लिखा है, मैं फिर से पढ़ देता हूँ, प्रेरितों के काम की पुस्तक है, 2 अध्याय 17 और 18 आयत। यहाँ लिखा है 17 में कि परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भविष्यवाणी करेंगी। बेटे बुजुर्ग नहीं होंगे वहां पर उस समय, बेटे और बेटियां, यंग लोग भी भविष्यवाणियां करेंगे। यंग, ये वचन की बात है, ये मैंने नहीं लिखा है, आप अपनी बाइबल में पढ़ सकते हैं कि अंत के दिनों में क्या होगा, जब अंत आने वाला होगा तब बेटे और बेटियां क्या करेंगी, भविष्यवाणी करेंगी। और क्या होगा, और जवान दर्शन देखेंगे। जो जवान लोग हैं, जवान बच्चे हैं, वो दर्शन देखेंगे।
और तीसरी चीज़ क्या है? और पुरनिये जो है वो स्वप्न देखेंगे, यानी कि जो बुजुर्ग लोग हैं वो स्वप्न में ऐसी बातों को देखेंगे जो लोगों को बताएंगे कि ऐसा होने वाला है। और चौथी बात क्या है? वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूंगा और वे भविष्यवाणी करेंगे। जो परमेश्वर के दास दासी परमेश्वर के वचन को फैलाने में लगे हैं वो भविष्यवाणी करेंगे। ये परमेश्वर का वचन है। ये परमेश्वर के वचन के द्वारा दो अद्भुत चिन्ह हमें बताए गए हैं जगत के अंत के। तो हमें इन पर ध्यान देना है। हम इनसे जुड़े हुए हैं। मैं फिर बता रहा हूँ कि हम इनसे जुड़े हुए हैं, हमने ही ये काम करने हैं। Praise the Lord. तो ये दो महत्वपूर्ण चिन्ह मैंने आज आपको बताए हैं। पहला है कि जगत के अंत से पहले वचन पूरे संसार में फैला जाएगा, और दूसरा है कि जगत के अंत से पहले पवित्र आत्मा का काम बहुतायत से होगा। जो जवान बच्चे हैं वो भविष्यवाणी करेंगे, बेटे और बेटियां भविष्यवाणी करेंगे, जवान लोग जो है वो दर्शन देखेंगे, पुरानिये जो है वो स्वप्न देखेंगे, दास दासियों पर आत्मा उंडेला जाएगा और वो भी भविष्यवाणी करेंगे। Praise the Lord, praise the Lord. परमेश्वर को धन्यवाद दें इन अद्भुत दो चिन्हों के लिए। यदि आपने आज कुछ नया सीखा है तो कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइएगा और मुझसे बातचीत कीजिए। इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन दोनों बातों को जान सकें। Praise the Lord. तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे और नया वीडियो तुरंत आपके पास पहुँच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नए वीडियो को लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना ख्याल रखिए। Praise the Lord.